नमस्कार दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन 16 march Expiry के दिन nifty और banknifty को हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स nifty और banknifty में रहने वाले हैं, पूरी डिटेल में एनालिसिस के साथ में कल का ट्रेडिंग प्लान इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारा telegram channel ज्वाइन करना चाहते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डायरेक्टली आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले banknifty की एनालिसिस, उसके बाद में हम देखेंगे nifty फिफ्टी की एनालिसिस। दोस्तों banknifty की फाइनल क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है 39,051 के आसपास में। प्रीवियस क्लोजिंग से हमें यहाँ पे 359 पॉइंट है वो नेगेटिव देखने को मिल रही है। एंड दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं banknifty की जो डेली टाइम फ्रेम में इंपॉर्टेंट जो रेंज थी, नीचे की साइड में एक सपोर्ट एरिया था 39,600 के आसपास में एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन था, जहाँ पे मार्केट ने देखिए दो तीन बार यहाँ पे सपोर्ट एक्ट किया था। इसको मार्केट ने डेली टाइम फ्रेम में यहाँ पे ब्रेक डाउन कर दिया एंड उसके बाद में देखिए यहाँ पे रीटेस्ट करने के बाद में कंटिन्यू मार्केट यहाँ पे डाउन ट्रेंड को यहाँ पे ट्राई कर रहा है। अब दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलेगा आज की जो कैंडल है, ये आज की एक कैंडल आपको यहाँ पे जो बियरिश एनगल्फिंग टाइप की कैंडल बनी हुई है। हालांकि दोस्तों दोनों ही कैंडल रेड है, पर आपको यहाँ पे बियरिश एनगल्फिंग टाइप की कैंडल देखने को मिल रही है। प्रीवियस कैंडल आपको यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें पूरी तरीके से कवर की गई है, तो बियरिश एनगल्फिंग टाइप की कैंडल है। कंटिन्यू दोस्तों मार्केट है वो फिलहाल आपको यहाँ पे वीक नजर आ रहा है। एंड दोस्तों नीचे की साइड में इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करें banknifty में डेली टाइम फ्रेम में, तो आपको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिलेगा इस लेवल के आसपास में, जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नीचे की साइड में जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमारे लिए बन रहा है दोस्तों, ये जो लेवल है 38,500 का लेवल, इस लेवल के आसपास में हमारे को यहाँ पे सबसे पहला आप सपोर्ट नजर आ रहा है 38,500 के आसपास में। उसके बाद में हमारे सामने जो सपोर्ट बन रहा है वो बनेगा दोस्तों 37,500 के आसपास में। ये जो एरिया है यहाँ पे भी हमारे को एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहाँ पे मार्केट ने प्रीवियस दिनों में सपोर्ट लिया, दो बार सपोर्ट फेस किया, तो ये भी एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट जोन है वो बन जाता है। यहाँ पे 37,500 के आसपास में भी सपोर्ट देखने को मिल सकता है डेली टाइम फ्रेम में। बट दोस्तों इससे पहले एक इंपॉर्टेंट जो हमारे लिए डिमांड एरिया रहने वाला है, ये जो कंसोलिडेशन एरिया है जहाँ पे मार्केट ने टाइम स्पेंड किया था एंड उसके बाद में ब्रेकडाउन आया था, तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट डिमांड एरिया है। यहाँ से मार्केट में अगर बाइंग आती है तो अच्छी बात है, यहीं से मार्केट ऊपर की साइड में जा सकता है। देखते हैं दोस्तों आने वाले दिनों में क्या होता है। एक बार हम लोग इंट्राडे के लिए 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हमारे लिए banknifty में रह सकते हैं एंड आप लोग इंट्राडे में किस तरीके से banknifty को ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों एक बार हम लोग ओपन इंटरेस्ट के डेटा को भी चेक कर लेते हैं ताकि आपको मार्केट की डायरेक्शन का पता चल सके एंड आपको ट्रेड फाइंड आउट करने में थोड़ी सी आपको आसानी रहे। सिंपल दोस्तों आप लोग देख सकते हैं banknifty में सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग इंक्रीज हुई है, वो आपको देखने को मिलेगी 39,000 थ्री हंड्रेड के ऊपर। ये जो देख सकते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे 39,300 पे सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग इंक्रीज हुई है। उसके बाद में दोस्तों आपको देखने को मिलेगा ये जो लेवल है चालीस हज़ार का लेवल, चालीस हज़ार पे भी सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग इंक्रीज हुई है। तो इंपॉर्टेंट जो एरिया रहने वाला है दोस्तों कल के लिए ये रहेगा 39,300 का लेवल। अगर मार्केट 39,300 के लेवल को ब्रेक करता है तो उसके बाद में हमारा जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा दोस्तों चालीस हज़ार का लेवल। चालीस हज़ार का लेवल दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है। अगर मार्केट चालीस हज़ार के लेवल को ब्रेक करता है तो ऊपर की साइड में थोड़ा बहुत मूवमेंट है वो बाइंग साइड के लिए भी बन सकता है। बट दोस्तों इंट्राडे में जो हमारे लिए सबसे पहला रहेगा 39,300 का लेवल रहेगा। इस जोन को आप लोग जरूर ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों कॉल राइटिंग आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अच्छी खासी देखने को मिल रही है कंपेयर टू पुट राइटिंग के। तो मार्केट का फिलहाल जो सेंटीमेंट है वो आपको नेगेटिव देखने को मिल रहा है। एंड दोस्तों एक बार हम लोग पीसीआर डेटा को भी चेक कर लेते हैं कि पीसीआर डेटा है वो हमें क्या बता रहा है। एंड दोस्तों आप लोग नीचे की साइड में आप लोग देख सकते हैं पीसीआर डेटा दोस्तों टोटल कॉल राइटिंग की बात की जाए तो 60 मिलियन के आसपास में है। टोटल कॉल राइटिंग 60 मिलियन है, टोटल पुट राइटिंग यहाँ पे 32 मिलियन के आसपास में, पीसीआर डेटा दोस्तों 0.5 के आसपास में है। तो मार्केट दोस्तों स्ट्रांगली बियरिश जोन में हमारे को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। कल के दिन हो सकता है दोस्तों ये जो जितने सारे कॉल राइटर्स हैं जिन्होंने 16 march की Expiry के लिए कॉल सेल कर रखी है एंड पुट सेल कर रखी है, जो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों 39,000 पे भी बहुत सारे लोगों ने पुट राइटिंग की हुई है। तो अगर कल के दिन यहाँ पे 39,000 के नीचे मार्केट सस्टेन करता है तो मार्केट में एक अच्छा खासा मूवमेंट है वो देखने को मिल सकता है। ये आप लोग ज़रूर ध्यान में रखिएगा। मार्केट की जो क्लोजिंग है वो 51 के आसपास में है। तो अगर मार्केट कल के दिन इन सभी को यहाँ पे लॉस होता है, ये अपनी पोजीशन को कट करेंगे तो मार्केट फिर से तेज़ी से डाउन साइड के लिए जा सकता है। एंड दोस्तों सेकंड हाफ में जरूर आपको यहाँ पे ऊपर की साइड कॉल साइड में आपको जरूर थोड़ा बहुत पैसा है वो देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये जितने भी कॉल राइटर है ये अपनी पोजीशन को सेकंड हाफ के बाद में कट करेंगे तो आपको एक अपसाइड के लिए मूवमेंट है वो देखने को मिल सकता है। banknifty में सेकंड हाफ के बाद में आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट का ओवरऑल ट्रेंड नेगेटिव देखने को मिल रहा था। जितने सारे कॉल राइटर दे कॉल राइटर्स थे दोस्तों वो अपनी पोजीशन को कल के दिन है वो, यानी जिन्होंने कल की Expiry के लिए अपनी पोजीशन बना रखी थी वो अपनी पोजीशन को कट करेंगे तो आपको प्रॉफिट है वो जरूर देखने को मिल सकता है। चलिए देखते हैं banknifty को कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स पे हम लोग यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलेगा कंटिन्यू मार्केट इंट्राडे में देखिए एक स्विंग हाई एंड लो के फॉर्मेशन में आपको कंटिन्यू देखिए स्विंग हाई लो बनाया, स्विंग हाई बनाया, स्विंग लो बनाया, स्विंग हाई बनाया। इस तरीके से market continue swing high and low के फॉर्मेशन में डाउन ट्रेंड को यहाँ पे कंटिन्यू कर रहा है। एंड दोस्तों कोई भी स्विंग हाई है वो banknifty यहाँ पे ब्रेक है वो नहीं कर पाया। जब तक मार्केट कोई ना कोई स्विंग हाई ब्रेक करके ऊपर की साइड में इस तरीके से फिर से एक नया ट्रेंड नहीं बनाएगा इंट्राडे में, तब तक हम लोग यहाँ पे बुलिश है वो नहीं रहने वाले। एंड दोस्तों मार्केट को अगर रिवर्स रिवर्सल देना है तो हो सकता है कि मार्केट यहाँ पे एक डब्लू टाइप का पैटर्न भी बना सकता है। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे ऊपर की साइड में यानी बाइंग साइड के लिए ट्रेड में भी एंट्री ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट दोस्तों कल के लिए रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो सबसे पहला हमारे लिए रहेगा thirty nine thousand three hundred के आसपास में, जो आपको देखने को मिलेगा दोस्तों thirty nine thousand three hundred. ये जो एरिया है दोस्तों यहाँ पे thirty nine thousand three hundred जो हमारा सब कॉल राइटिंग की गई है, इंक्रीज हुई है सबसे ज़्यादा, तो ये एरिया हमारे लिए रहने वाला है। उसके बाद में दोस्तों हमारा जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा, अगर मार्केट thirty nine thousand three hundred के आसपास में आता है, थोड़ा सा टाइम स्पेंड करने के बाद में ब्रेकआउट करता है, तो डायरेक्टली आपको दोस्तों चालीस हज़ार के आसपास का लेवल, ये जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है ये आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है, अगर एक बार यहाँ पे और रेजिस्टेंस लेता है उसके बाद में मार्केट यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करता है, ब्रेकआउट करता है, तो फिर आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट अपसाइड की तरफ में भी देखने को मिल सकता है। एंड दोस्तों ऊपर की साइड में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस उसके बाद में हमारे लिए रहेगा दोस्तों ये जो जोन है फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड का लेवल, ये लेवल भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जो एक हमारा एक सप्लाई एरिया है वो रहने वाला है। मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट हुआ था, इसके बाद में ब्रेकआउट आया था, तो यहाँ पे मार्केट है वो फिर से रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है एंड यहीं से आपको फिर से सेलिंग का प्रेशर है वो देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट देखिए दोस्तों कल के दिन ज़्यादा बड़ा गैप डाउन ओपन होता है तो हम लोग लाइव मार्केट में जो भी प्राइस एक्शन बनेगा, जो भी डेटा हमारे को बताएगा उसके हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। लाइव मार्केट में अगर डेटा चेंजेस होता है तो हम लोग telegram channel पे आपको अपडेट करेंगे। telegram channel आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हैं। एंड दोस्तों अगर मार्केट कल के दिन देखिए गैप अप ओपनिंग देता है, thirty nine thousand three hundred के ऊपर में ओपनिंग देता है, तो भी हम लोग प्राइस एक्शन का वेट करेंगे। कल के दिन Expiry है, इसलिए हम लोग ज़बरदस्ती की कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे। कोई भी प्राइस एक्शन बनेगा हमारे लिए, कोई भी अच्छा सेटअप बनेगा तभी हम लोग ट्रेड करेंगे, नहीं तो हम लोग अवॉइड करेंगे। तो इस तरीके से आप लोग banknifty में प्लानिंग कर सकते हैं। चलिए देखते हैं दोस्तों nifty फिफ्टी की एनालिसिस की, उसमें हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग एक बार डेली टाइम फ्रेम में देखिए तो डेली टाइम फ्रेम में जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो जोन बन रहे हैं, डेली टाइम फ्रेम में आप लोग देख सकते हैं दोस्तों nifty फिफ्टी इंडेक्स की जो क्लोजिंग देखने को मिल रही है sixty thousand nine hundred seventy two के आसपास में। प्रीवियस क्लोजिंग से हमें यहाँ पे 71 पॉइंट है वो नेगेटिव देखने को मिल रही है। एंड दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो सपोर्ट एरिया है यहाँ पे nifty फिफ्टी इंडेक्स ने आज के दिन है वो क्लोजिंग दी है, इसी सपोर्ट एरिया के पास पे क्लोजिंग दी है। अब nifty के लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया बन रहा है दोस्तों वो बन रहा है इस लेवल के आसपास में। अगर nifty सपोर्ट लेता है तो ये बनेगा दोस्तों 16,800 के आसपास में। तो अगर bank nifty फिफ्टी इंडेक्स कल के दिन भी गिरता है तो हो सकता है कि आपको आने वाले एक या फिर दो दिन में 16,800 का लेवल भी आपको nifty फिफ्टी इंडेक्स में देखने को मिल सकता है। दोस्तों ऑलरेडी nifty 50 इंडेक्स इस लाइन पे यहाँ पे कंटिन्यू है वो ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे कंटिन्यू यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, एक नया लो बना रहा है जो आप लोगों को देखने को मिल रहा है। यहाँ पे फिर से एक लो है वो बना दिया है। चलिए देखते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम में nifty 50 इंडेक्स को हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स nifty 50 इंडेक्स में हमारे को देखने को मिल सकते हैं। इससे पहले दोस्तों एक बार हम लोग ओपन इंटरेस्ट का डेटा चेक कर लेते हैं, ताकि आपको nifty में भी कुछ डेटा देखने के बाद में आपको थोड़ी सी आपको आसानी रहे। nifty में आप लोग देख सकते हैं दोस्तों सबसे ज़्यादा जो कॉल राइटिंग की गई है वो की गई है दोस्तों 17,000 के लेवल पे, जो आप लोगों को देखने को मिलेगा। अच्छी खासी कॉल राइटिंग की गई है। तो अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो सबसे पहले 17,000 17,000 का लेवल ब्रेक करना होगा, उसके बाद में आपको एक अपसाइड के लिए मूवमेंट है वो देखने को मिल सकता है। कॉल राइटिंग दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अच्छी खासी आपको देखने को मिल रही है, लंबे लंबे ग्राफ आपको देखने को मिल रहे हैं। पुट राइटिंग आपको यहाँ पे नॉर्मल देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों nifty इंडेक्स की भी जो वीकनेस है वो आपको देखने को मिल रही है, सेंटीमेंट बिल्कुल यहाँ पे आपको नेगेटिव देखने को मिल रहा है। ओवरऑल दोस्तों मार्केट में पीसीआर डेटा की बात की जाए तो वो आपको देखने को मिलेगा 0.5 के आसपास में पीसीआर डेटा, जो बता रहा है कि मार्केट फिलहाल स्ट्रांगली बियरिश जोन में। एंड दोस्तों टोटल कॉल राइटिंग 153 मिलियन के आसपास में एंड पुट राइटिंग 76 मिलियन के आसपास में आपको देखने को मिल रही है। तो कल के ट्रेडिंग सेशन में दोस्तों हो सकता है सेकंड सेकंड आपके बाद में आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, या फिर दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में जो भी आपको प्राइस सेक्शन देखने को मिलता है लाइव मार्केट में डेटा बताएगा, उसके हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। लाइव मार्केट में जो भी अपडेट रहेगी वो मैं आपके साथ में telegram channel पर शेयर कर दूंगा। एक बार हम लोग दोस्तों nifty में भी ऑन जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो हम एक बार देख लेते हैं। nifty में भी आपको देखने को मिलेगा दोस्तों कंटिन्यू मार्केट यहाँ पे डाउन ट्रेंड कर रहा है। ऊपर की साइड ये देख सकते हैं इंट्राडे में आपको एक swing high and low, swing high and low आपको यहाँ पे कंटिन्यू आपको देखने को मिल रहा है, जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है वो हमारे लिए बन चुका है 17,200 का लेवल। यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है एंड यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है। इस जोन को मार्केट ने दो बार यहाँ पे टेस्ट कर लिया है। अब अगर मार्केट यहाँ पे इस जोन के आसपास में आता है 17,200 के लेवल के आसपास में, एंड उसके बाद में यहाँ पे अगर टाइम स्पेंड करने के बाद में ब्रेकआउट आता है तो हो सकता है कि मार्केट में छोटा सा रिवर्सल आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। बट दोस्तों मार्केट को 17,200 का जोन, जहां पे मार्केट ने दो बार इस जोन को टेस्ट किया है, तो अगर ये जोन दो तीन बार यहाँ पे टेस्ट होता है तो ये जोन दोस्तों वीक हो जाएगा। उसके बाद में मार्केट में एक अपसाइड के लिए मूवमेंट भी आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद में दोस्तों आपके सामने ये रहेगा स्विंग हाई 17,500 का एक जो लेवल रहेगा, ये एक रेजिस्टेंस रहेगा, इसको मार्केट ब्रेक करने के लिए यहाँ पे आ सकता है, इसको टेस्ट करने के लिए भी आ सकता है। कल के दिन अगर nifty 50 इंडेक्स थोड़ा गैप डाउन ओपन होता है तो भी हम लोग लाइव मार्केट में प्राइस एक्शन के हिसाब से ट्रेड करेंगे। अगर यहाँ पे गैप अप ओपनिंग देता है तो भी हम लोग लाइव मार्केट में प्राइस एक्शन के हिसाब से ट्रेड करेंगे। कल Expiry का दिन है तो जो भी लाइव मार्केट में डेटा बताएगा उसके हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। तो telegram channel पे आप लोग नहीं है तो ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब है वो जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए सीखते रहो, कमाते रहो एंड खुश रहो।